जैसे शाम दोस्तों मैं आपका जोतिश मित्र पंडित हर्ष एक बल फिर से आपका मेरे यूटूब चेनल एश्ट्रो पंडित हर्ष सम्मा में स्वागत हैं बड़े ही सरल तरीके से जोतिश को जानेंगे और समझेंगे मित्रों आप सभी को दिपावली की हार्दिक सुब काम आए आज के वीडियो में हम जानेंगे दिपावली से जुड़े वे कुछ ऐसे विशेश टोटके जिन्हें करने से ले पाएंगे धन लाग तो जुड़े रहे ही मेरे इस YouTube वीडियो के साथ नत तक आए मित्रों जानते हैं आज के वीडियो में दिपावली से जुड़े वे कुछ विशेश प्रकार के उपाईवे टोटके मित्रों दिपावली का त्योहार धन और सम्रत्ति की प्राप्ति के लिए मनाय जाता है तंतर सास्त्रों में दिपावली के दिन किये जाने वाले अनेक महत्तपुन प्रियोगों का वर्रन मिलता है ये प्रीयोग अधिकांस धन प्राण दायक वय उपाई दिपावली के दिन किया जाना चाहिए दिपावली की रात में विदी विधान से महालक्षमी का पूझन गरें दिपावली के सुब अवसर को लक्षमी के प्राकट्यगा दिन माना जाता है मित्रों इसलिए लक्ष्मी प्राप्ति के समस्त उपायवे टोट के इस दिन सिध होते हैं छोटी दिपावली के दिन प्रात्यकाल सनान करके सबसे पहले स्री विश्णु और लक्ष्मी जी की परतिमा को कमल गट्टे की माला तथा पीले पुश्प अरपित करें धन लाप के अफसर प्रापत होंगे दिपावली की रात में रुद्रक्ष की माना से स्री स्रेह नमय मंत्र का जाब करते हुए घी तता शक्र की आहुती देवे अकस्मा धन लाप के आने की आगमन बनेंगे मित्रों यदि आपके पूजा काने में कोई महमान आता है तो यह बहुत सुभ है इस वक्त को उसे महमान को जलपान अवश्या करवाए ऐसे में महालक्ष मीजी के आगमन का समय ये माना जाता है मित्रों दिपावली कूजन के पस्चात नो गोमती चक्रों को तिजोरी में स्थापित करने से साल भर घर में सुख सम्रदी बनी रहती है दिपावली की रात लक्षमी कूजन के वक्त चन्ने के दाल लक्षमी जी पर छिड़क दें लक्ष्वी पूजन के बाद दाल इकटी करके पिपल के पेड़ पर चड़ा देने घर में धन लाव के योग ऐसा उपाय करने से बनेंगे मित्रों दिपावली के दिन प्रात्यकाल किसी करीब निर्दन वेक्ति को 9 किलो गेहूं का दान करने के पस्चात ही दिपावली के मांगली कार्य करें घर में कभी भी धन की कमी नहीं आएगी दिपावली की शाम को दही, सिंधूर, काली, उड़त के दो पापड लडोकर किसी पीपल पेड के निचे रखावें ऐसा करने से धन आगमन के रास्ते खुलेंगे मित्रों ये दिपावली के दिन करने वाले कुछ विशेश उपाए वे टोटके ये उपाए करने से धन के मारक खुलेंगे और मालक्षमी जी की किर्पा आपके उपर बरसेगी मित्रों ये उपाए करिए और मालक्षमी जी का आसिवाद प्रापत करिए आज के लिए बस इतना ही जै स्रीशाम जै मालक्ष्मी